ये वाला body wash आपकी फेवरेट एक्ट्रेस इस्तेमाल करती है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी है, ये वाला काफ़ी कन्वीनियंट है यूज़ करने में और ये काफ़ी सस्ता है। आपका क्राइटेरिया क्या है body wash को चूज़ करने के लिए? आज मैं भी आपके साथ एक body wash शेयर करने के लिए आई हूँ जो कि हम घर पर बनाने वाले हैं। वो इनमें से किसी भी क्राइटेरिया में फॉल नहीं करता है क्योंकि ये सिर्फ अपना काम करता है जो कि है बॉडी को वॉश करना। खुशबू है, काफ़ी अच्छा है, कन्वीनियंट है और आपकी स्किन के लिए नाश्ते का काम करता है। जी हाँ, जैसे सुबह उठकर आप नाश्ता करते हैं, ये इतना न्यूट्रिशियस है कि आपकी स्किन भी इसका नाश्ता करेगी और काफ़ी खुश रहेगी। पूरी वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो मज़ा तो डेफिनेटली आएगा, लेकिन सीखने मिलेगा वो अलग। आइए जानते हैं what all needs to be done and understood. हम न सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचे किया क्या है अर्पण, फूल खुशियों के बांटे सभी को, सबका जीवन ही बन जाए मधुबन। तो आज मेरे परिवार ने किसका जीवन मधुबन बनाया, किसको हेल्प किया, किसको थैंक यू कहा, किसको ग्रैटिट्यूड कहा, all these things are your super powers. तो प्लीज़ इनका इस्तेमाल अवश्य कीजिए। अभी तो दिन शुरुआत हुआ है, बहुत लंबा समय है, आराम से इत्मीनान से अच्छे अच्छे काम करते रहिए और सभी को अपने आसपास मुस्कुराने की वजह देते रहिए। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल preity prerna पर। अगर पहली बार आ रहे हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा, चैनल का नाम preity prerna। बेहतरीन diy remedies हफ्ते में तीन दिन अपने परिवार के साथ मैं यहाँ लेकर आती हूँ, जिसका इस्तेमाल करके वो काफ़ी खुश हैं। तो अगर आप भी हमारे परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं, गाते गुनगुनाते ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं, तो नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको क्लिक कर देते हैं तो मेरी फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलते हैं और मेरे पूरे परिवार की तरह आप भी यहाँ टाइमली आ सकते हैं। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक बेहतरीन सा do it yourself body wash. जी हाँ, Market में इतने सारे बॉडी वॉशेज आ चुके हैं that it is so confusing कि कौन सा वाला लेना चाहिए, क्या बेसिस चेक करने चाहिए, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि होने चाहिए, कौन से नहीं होने चाहिए। So it's a lot of work. तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप सभी के साथ एक बहुत ही सिंपल और बहुत ही रॉकिंग सा body wash शेयर किया जाए। मैं, मैं आपको नहीं बता सकती इसको यूज़ करने के बाद I am super duper happy. आपको लगेगा कि हम किसी मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट का ही इस्तेमाल कर रहे हैं, होता है ना थोड़ा सा, you are very comfortable about it. तो ये बिल्कुल वैसा ही बनेगा और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। आपकी बॉडी इतनी क्लीन हो जाएगी और अच्छे से इंग्रेडिएंट्स होने की वजह से आपकी बॉडी को कोई हार्म भी नहीं होता है। वो सभी लोग जिनको चिकन स्किन की परेशानी होती है, जिनको, अ, बैक एक्नेज होते हैं, जिनको पिंपल्स हो जाते हैं, जिनको हेयर और देयर मार्क्स रहते हैं, ये उन सभी चीज़ों में हेल्प करता है। जी हाँ, इंग्रेडिएंट्स सुन के आपको समझ ही आ जाएगा मैं क्या बात कर रही हूँ। तो जल्दी से चेकआउट करते हैं कि इस diy body wash को आप घर पर कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं और किन किन इंग्रेडिएंट्स की आपको आवश्यकता पड़ने वाली है। आप चाहें तो इस वीडियो को देखकर इंग्रेडिएंट्स को नोट डाउन कर सकते हैं, सब इकट्ठे करके, और उसके बाद इसको बनाना शुरू कर सकते हैं। आई एम प्रिटी श्योर ये सारी चीज़ें आपके नियर बाय ग्रोसरी में आपको मिल जाएंगी and you can make the most out of it. जिन भी चीज़ों के लिए मुझे लगेगा कि सब्सटीट्यूट अवेलेबल है, मैं वो आपको वीडियो में यू नो साथ साथ बताती रहूँगी। लेकिन अगर सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं होगा तो I would request कि आप उन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करें और अपना एक्सपेरिमेंटेशन ना करें, क्योंकि ये चीज़ें आपस में भी रिएक्ट कर सकती हैं। For the preparation of our amazing diy body wash, सबसे पहले आपको अपने लिए एक डिकॉक्शन बनाकर प्रिपेयर करना है, जिसके लिए आपको एक पैन लेना है और इसमें लेना है आधा कप पानी। इसको आप बॉईल करने के लिए रख देंगे और इसमें आपको लेना है पाँच ग्राम यानी कि आधा चम्मच नीम लीव्स पाउडर। अगर आपके घर के आसपास साक्षात नीम का पेड़ या पौधा है तो उसकी पत्तियां लेकर आइए और उसको उबालिए, इससे बेहतर तो कोई हो ही नहीं सकता। लेकिन क्योंकि मेरे पास पत्तियां नहीं थी इसलिए मैं पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास पाउडर भी नहीं है और आप सप्लीमेंट में नीम, अ, टैबलेट्स का इस्तेमाल करते हैं तो इसको क्रश करके भी आप ले सकते हैं, तो भी आपका डिकॉक्शन आसानी से बनकर प्रिपेयर हो जाएगा। इस नीम लीफ पाउडर के मिक्सचर को हमें तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये जो पानी हमने लिया था ये खिटकर आधा ना हो जाए। जी हाँ, हमें तब तक एकदम concentrated form of neem leaves decoction मिल जाएगा। इसीलिए आप फ्लेम को बिल्कुल कम कर दीजिए और इसको हल्का हल्का सिमर होने दीजिए जब तक कि ये आधा ना रह जाए। जब तक ये सिमर होता है हम चलते हैं और बाकी के जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनको मिक्स एंड मैच करते हैं। आपको एक बड़ा सा बोल चाहिए और इसमें आपको लेना है अपना सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो कि है एक बड़ा कप डिस्टिल्ड वाटर। अगर आपके पास डिस्टिल्ड वाटर नहीं है तो आप पीने के पानी का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। पीने के पानी को मैं इसलिए एम्फेसाइज कर रही हूँ क्योंकि ये पानी हार्ड वाटर नहीं हो सकता, बिल्कुल भी नहीं। जो आपका मिक्सचर बनकर रेडी होगा diy body wash वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा अगर आपने यहाँ पर हार्ड वाटर यानी कि टैप वाटर ले लिया तो। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप यहाँ पर डिस्टिल्ड वाटर ही लें, नहीं है तो सॉफ्ट वाटर जो कि आप पीते हैं वो आप यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। सेकेंड इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है आधा कप रोज वाटर। देखिए, रोज वाटर जो है वो भी डिस्टिल्ड वाटर होता है, वो सॉफ्ट वाटर होता है, वो, वो तो बेहतरीन वाटर होता है। It's just amazing for your skin. अगर आप थोड़ा सा यू नो अफोर्ड कर सकते हैं एंड यू वांट बहुत ही अच्छा बनकर रेडी हो तो आप डेढ़ कप रोज़ वाटर ही डायरेक्टली ले लीजिए। मतलब कि जो शुरू में हमने एक कप पानी लिया था वो ना लेके सीधा डेढ़ कप रोज़ वाटर भी ले सकते हैं। सो इट्स योर चॉइस, अगर आप कंफर्टेबल हैं तो ऐसे कर सकते हैं, अदरवाइज एक कप पानी और आधा कप गुलाब जल आप ले लीजिए। डन। अभी से आपको खुशबू आने लग जाएगी कि भाई क्या ही चीज़ बनने वाली है। थर्ड ब्यूटीफुल इंग्रेडिएंट जो कि हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं वो है आधा cup castile soap. Castile soap बहुत ही आसानी से आपके नियर बाय ग्रोसरी में मिल जाता है, लेकिन अगर आपको इसको ढूंढने में परेशानी होती है जैसा कि बहुत सारे लोग लिखते हैं, तो आप जो भी साबुन इस्तेमाल करते हैं प्लीज़ वो ग्लिसरीन बेस का होना चाहिए या वाटर बेस का होना चाहिए, और कोई बेस नहीं हो सकता।
आप आधा साबुन ले लीजिए, इसको हल्का सा कद्दूकस करके, यानी कि कस के छोटे छोटे पीसेस में काट के, और डबल बॉयलर मेथड से पिघला लीजिए। मात्र आधा कप ही आपको ये चाहिए और वो भी आप ले सकते हैं, पर क्योंकि मेरे पास कैस्टाइल सोप अवेलेबल था तो मैंने आधा कप कैस्टाइल सोप इसमें ले लिया है। चौथा अमेजिंग इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है आधा कप कोकोनट ऑयल। जी हाँ, अब आप समझ रहे हैं ना कि ये क्यों पावरफुल है और क्यों आपके शरीर के लिए इसको न्यूट्रिशियस कहा जा रहा है, क्योंकि इसमें कैस्टाइल सोप है तो झाग भी बनेगा, आपको बिल्कुल मार्केट जैसे प्रोडक्ट का ही फील आने वाली है। और कोकोनट ऑयल का आप यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपको किसी भी you know जो बॉडी लोशंस होते हैं, क्रीम्स होती है, उनकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसको यूज़ करने के बाद आपकी स्किन इतनी सॉफ्ट फील होती है कि आपको लगता है कि भाई वाह, हमें तो किसी you know you have eliminated one product, आपको लोशन की ज़रूरत ही महसूस नहीं होगी, क्योंकि ये इतना अमेजिंग आपकी बॉडी के लिए आपको बहुत अच्छा फील कराता है। फिफ्थ मैजिकल इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है एक बड़ा चम्मच बेंटोनाइट क्ले, यानी कि मुल्तानी मिट्टी। अब पता चला क्या मैजिक हो रहा है। Coconut oil and bentonite clay यानी कि मुल्तानी मिट्टी। मैं आपको हज़ार बार बता चुकी हूँ कि मुल्तानी मिट्टी मैग्नेट होता है डर्ट के लिए। आप मिट्टी में लौट कर आ जाइए, लाइक you know dirt में लौट कर आ जाइए, मुल्तानी मिट्टी से एक बार स्नान करने पर आपके शरीर से सारी की सारी गंदगी एक बार में चली जाती है। जी हाँ, और अब तो आप रोज़ इससे नहाने वाले हैं, तो सोचिए क्या मैजिक होने वाला है। जिन लोगों को ये गलतफहमी होने वाली है कि भाई मुल्तानी मिट्टी से तो you know खुश्क हो जाता है, ड्राई हो जाता है, कैसे यूज़ करेंगे डेली, इसमें आपने कोकोनट ऑयल भी लिया है जो कि इसको बैलेंस आउट करेगा और बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा। जस्ट डोंट वरी, एक बार एक छोटा सा बैच ज़रूर बनाकर देखिएगा, आई इंसिस्ट। तो एक चम्मच आपने यहाँ पर मुल्तानी मिट्टी ले ली है, इसको आप अच्छे से स्टर कर लीजिए। अब इसमें आपको लेना है आपका वो जो डिकॉक्शन हमने प्रिपेयर किया था, जब ये बिल्कुल आधा रह जाए तो आप कॉफ़ी फ़िल्टर से इसको स्ट्रेन कीजिए। अगर आपके पास कॉफ़ी फ़िल्टर नहीं है तो आप यहाँ पर कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि पाउडर अगर आएगा you know आपके इस लोशन में, body wash में, तो कुछ लोगों के लिए इतना कंफर्टेबल नहीं होगा और मार्केट जैसे प्रोडक्ट की फीलिंग नहीं आएगी। तो हम चाहते हैं कि आपको बिल्कुल अच्छी फीलिंग आए, इसीलिए आप इसको बहुत अच्छे से छानेंगे कि एक भी ग्रैन्यूल नीचे नहीं आना चाहिए, आपके पास सिर्फ डिकॉक्शन आएगा। तो अप्रॉक्सीमेटली वन फोर्थ कप, मतलब आधा भी नहीं, आधे से भी आधा कप आपको लेना है आ, ये डिकॉक्शन का, और वो आपको इसमें डालना है। जैसे ही आप इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे तो मुझे तो याद डेफिनेटली करने वाले हैं कि भाई वाह, क्या चीज़ मिक्स करके बताई है प्रेरणा, मज़ा ही आ गया। And I am pretty sure जब यूज़ करेंगे तो और भी ज़्यादा खुश हो जाएंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने पे आपको दिखेगा कि झाग भी बन रहा है, तो डेफिनेटली you know वो लेदर फॉर्मेशन होने वाली है जो कि हमें चाहिए होती है body wash से। टच करेंगे तो पता चलेगा कि भैया जो कोकोनट ऑयल है, जो रोज़ वाटर है, They have started their magic already. और जो क्ले आपने इसमें ली है, बेंटोनाइट क्ले यानी कि मुल्तानी मिट्टी, वो तो क्लेंजिंग एक्शन मतलब सुपर्ब वे में करने वाला है कि आप हैरान रह जाएंगे। इसके बाद आपको अपना फाइनल इंग्रेडिएंट लेना है जो कि है 10 drops of any essential oil, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं। खुशबू के शौकीन हैं तो आप रोज़ एसेंशियल ऑयल ले सकते हैं, अदरवाइज आप, अ, रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल ले सकते हैं, लैवेंडर ले सकते हैं, होहोबा ले सकते हैं। मेरे पास होहोबा अवेलेबल था, वही मेरे हाथ में आया है तो मैंने वो उसका इस्तेमाल किया है इस बार। अगली बार मे बी समथिंग एल्स। तो आप इसकी 10 ड्रॉप्स ले लीजिए, अच्छे से स्टर कीजिए और आपका DIY body wash बनकर रेडी हो चुका है। जी हाँ, था ना कितना आसान। अब जो भी घर में पंप बॉटल अवेलेबल है, जो खाली पड़ी है, उसको अच्छे से वॉश कर लीजिए, एक फनल की हेल्प से इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए। यहाँ पर मैंने जो प्रिपेयर किया है ये अप्रॉक्सीमेटली 400 एम एल के आसपास बनकर रेडी हुआ है, जो कि आसानी से, मतलब मुझे लगता है पूरा महीना निकल जाएगा, क्योंकि बहुत थोड़ा सा ही लग रहा है। मैं आपको यहाँ वॉश करके दिखाऊंगी अपने हाथों को। इतना स्मूथ, इतना सॉफ्ट, इतना लेदर फॉर्मेशन हो रहा है और बहुत ही थोड़े से इतना ज़्यादा, you know, आपको लग रहा है कि आप पूरी बॉडी जस्ट 2 पंप से वॉश कर लोगे, अगर वेट बॉडी पे इस्तेमाल हो रहा है ऑब्वियसली तभी। तो अच्छे से आप इस्तेमाल करेंगे, कोई रेसिड्यू नहीं रहता बॉडी पे, बॉडी बिल्कुल क्लीन हो जाती है। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जिनकी बॉडी थोड़ी सी you know, अ, ड्राई रहती है और इसके नहाने के बाद आप डेफिनेटली, अ, लोशंस का इस्तेमाल करते हैं, बिलीव मी, इसके बाद आपको लोशंस की जो, अ, जो ज़रूरत महसूस होती है वो बिल्कुल नहीं होगी और आपकी स्किन बहुत अच्छी फील करेगी। तो I am hundred percent sure, hundred percent sure कि आपको ये भी प-, DIY face wash पसंद आया था ना, आज तक भी बैचेस बन रहे हैं उसके। तो मैं आपको इंसिस्ट करूँगी कि एक बार इसको भी बनाकर देखिए। ज़ीरो प्रिजर्वेटिव, कुछ है ही नहीं, कोकोनट ऑयल ही प्रिजर्व कर रहा है पूरे मिक्सचर को। एंड जब आप इसको यूज़ करेंगे, मैं तो बहुत खुश हूँ कि आप वापस आकर क्या-क्या बताने वाले हैं कि प्रेरणा हमने ये एक्सपीरियंस किया, ये एक्सपीरियंस किया। Answering few questions around this amazing DIY body wash. कौन-कौन यूज़ कर सकता है? देखिए फैमिली में सभी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन I would insist कि आप सभी पैच टेस्ट करके देखिए, क्योंकि यहाँ पर ऐसी चीज़ों का ब्लेंड हुआ है, यहाँ कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है और आपको नहीं पता कि इन पांचों छह चीज़ों में से कौन सी चीज़ आपको सूट नहीं करती है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा जो ये मिक्सचर है इस पर आप ब्लेम कर देंगे। तो प्लीज़ एक बार पैच टेस्ट लीजिए और फिर इत्मीनान होकर इसका इस्तेमाल कीजिए। क्या हम इसको, अ, बाहर रख सकते हैं? देखिए जिस दिन से मैंने बनाया है इट्स 1 वीक नाउ और ये बाहर ही रखा हुआ है, इसमें कोई परेशानी नहीं आई है। तो ओनली थिंग इज जितनी बार आपको यूज़ करना है आपको इसे शेक करना पड़ेगा, क्योंकि मुल्तानी मिट्टी नीचे बैठ जाती है, जो कि हम नहीं चाहते। जब आप यूज़ करने पे आए तो अच्छे से शेक करके और फिर आप इसका इस्तेमाल कीजिए। कितना लगता है? देखिए इसको यूज़ करने के लिए मैं, मैं तो सिर्फ 2 से 3 पंप ही ले रही हूँ and it is working wonders for me. The entire body wash हो जाती है, कोई परेशानी नहीं होती है। वेट बॉडी पे ही मैं इसका एप्लीकेशन करती हूँ, not on the dry body, फिर ज़्यादा ही लगेगा ऑब्वियसली।
क्या हम इसको रेफ्रिजरेट करके रख सकते हैं? एब्सोल्युटली। मैंने दो बॉटल्स बनाए थे, इसलिए मैंने एक बाहर रखा है विच इज़ वर्किंग वंडर्स, और एक रेफ्रिजरेट करके रखा हुआ है टू चेक कि कितने टाइम तक ये चल पाता है। सो माय ब्यूटीफुल पीपल, कैसी लगी प्रेजेंटेशन नीचे लिखकर अवश्य बताइए, और लाइक करना आजकल भूल रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं, हमारा काम है आपको रिमाइंड करना। तो दोबारा से रिमाइंड कर रहे हैं कि इस वीडियो में आज 25,000 लाइक्स हो जाने चाहिए। This is not good family, please help me out. मैं आप लोगों के लिए इतना अमेजिंग कंटेंट लेकर आ रही हूँ, लेकर आ रही हूँ कि नहीं, तो please don't forget to like the video. अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। It's not every day that I come across people, so please make the most out of it और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपके फ्रेंड सर्कल में कोई है जिसको इस वीडियो की आवश्यकता है तो उनके साथ इसे अवश्य शेयर कीजिएगा and let them know that there is somebody called Preity Prerna who sharing amazing beautiful DIY content for all of you. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take really good care of yourself.